मुबाल गेम से धर्मांतरण का खेल मौलवी का कबूल नामा आया सामने पाकिस्तान से लेकर यूरोप तक जार ओनलाइन धर्मांतरण में पाप के साज़श एनाये ने शुरू की धर्मांतरण केस की जाज नमस्कार परदफाश में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ सुनारी धर्म परिवर्तन यानि किसी शक्स का उसकी मर्जी की खिलाप या फिर उसे लालज दे कर या डरा धमका कर धर्म बदलने या फिर उसे धर्म बदलने के लिए मजबूर करना ये कानूनन अपराध है और इस पर सजा के प्रावधान दी है लेकिन बावजूद इसके रोज धर्म परिवर्तन के मामले सामने आते रहते हैं ऐसा ही खुलासा धर्मांतरन को लेकर हुआ उत्तर प्रदेश में जहां गेमिंग आप के जरिये लोगों का धर्म बदला जा रहा था उत्तर प्रदेश यानि वो प्रदेश जहां सीएम योगी जीरो टॉलरेंस की नीटी रखते हैं उसके बावजूद मॉल वियों की दुकान बन नहीं हो रही इसके बावजूद लोग बाज नहीं आ रहे योपी के गाज़िअबाद में उनलाइन गेमिंग आप के जरिये नाबालिक बच्चों के धर्मांतर कराने वाले गैंग का खुलासा होने के बाद हड़कम मच गया पुलिस को इंपुट मिले हैं कि इस गैंग का जाल देश भर में फैला हुआ है जिसके बाद अब इस मामले की जाच में एनाईय भी जुद गई है वहीं अब इस खबर के बाद ग्रह मंतराले और यूपी सरकार भी फुल आक्शन मोड में है और अब मामले की तार्ग पाकस्तान से जुड़ गए है जर्मांतर के पीछे पाकस्तान में बैठे मॉल वियों के साज़िश बताई जा रही है तो आज परदा उठाएंगे पाकस्तान का योगी से पंगे की जहाँ पाकस्तान ने सीएं योगी को ही खुली चुनोती दे दी और कितना बड़ा ये रैकेट है कैसे ये पकड़ा गया आज इन सारे सवालों से परदा उठाएंगे गेमिंग आप और चार्टिंग आप की एक लिस्ट तयार कुई है साइबर सेल ऐसे सभी आप की जानकारी जोटा रहा है जो वे तरीके से चल रहा है गुगल और अपल स्टोर ने सुरक्षा के लिए खत्रा बता कर ऐसे आप को अपने स्टोर में रखने के प्रतिबंध कर दिया था बदमाशों ने फिर उसे वेब साइट के जरीए लोगों तक पहुंचाने की तयारी कर लिए बारवी के स्टूडेंट के धर्मांतरन के प्रयास में जिस गेमिंग अप और चाट अप का नाम आया वो प्ले स्टोर या अपल स्टोर पर नहीं था उसे भी एक वेब साइट पर दिये गए लिंक से इंस्टॉल किया जा रहा था वेब साइट से इंस्टॉल होने वाले कई संदित आपके लस्ट साइबर से ले तयार के है उसके डेविलेपर को अब नोटिस जारी कर जवाब मांगा जाएगा नर्मांतरुन के प्रयास के मामने में पुलिस ने रविवार कोई कारूपी अब्दुल रहमान को गरबतार किया अब तक की जाज पे पता चला कि अब्दुल बारवी के चात्र उसके दोस्त के साथ ही परिदाबाद और चंदी गड़ के लड़कों के कॉन्टाक्ट में था उन्हें भी धर्मांतरुन के लिए उकसाया जा रहा था गेमिंग अप से धर्मांतरुन के प्रयास का के सामने आने के बाद पुलिस दो तरीके से कारवाई कर रही है एक टीम मास्टर माइंड बदो और उसके साथियों के तलाश में चापे मारी कर रही है बदो की आख्री लोकेशन मुमाई में मिली दूसरे तरीके से कारवाई में साइबर सेल के टीम चुटी है साइबर सेल ऐसे सभी गेमिंग अप और चाटंग अप की डीटेल निकाल रही है उनके गैर कानूनी पहलू की जाच की जा रही है पता किया जा रहा है कि गूगल प्ले स्टोर और आपल से प्रतिबंदित के जाने के बाद आखिर क्यों वेबसाइट के जरुए इनका लिंक लोगों तक शेयर किया जा रहा है ऐसे आप से कौन सी सूचना यूजर्स की लीक हो रही थी या दूसरों की कौन सी गतिविधिया चल रही है मुख्यारों पी बद्दों की बैंक की एक डीटेल पुलिस के हाथ लगा करीब 200 पेज की बैंक डीटेल में देश के कई हिस्सों से रुपे जमा कराये गए थे नर्मान तो उनके प्रयास में जो भी शामिल है उनकी गरफतारी के लिए लग टीम लगी है साइबर सेल के एक टीम दूसरी दिश्वा में काम कर रही है फोर्ट नाइट गेम और डिसकॉट आप के जरिए बारवी के छातर से आरुपी कॉन्टाक में थे वहीं से कुछ कॉन्टाक डीटेल मिले है अब तक की जाच में कई संदर आईटी का पता चला है उनके बारे में जानकारी जुटाई जा रही है गेमिंग आप को भी नोतिस दारी कर जानकारी मांगी जा रही है इस मामले में DCP City निपन अगरवाल का क्या कहना है चलिए आपको बता दे निपन अगरवाल ने कहा कि धर्मांतरन के प्रयास में शामिल आप बूगल या आपल स्टोर पर नहीं है इन्हें वेब साइट से सीधे डाउनलोड करके इंस्टॉल किया गया था बेटल रोयल गेम में इससे पहले लेवल अपग्रेट के नाम पर ठगी हुई थी अब धर्मांतरन के प्रयास का मामला भी आ गया ऐसे गेम की डीटेल जुटाई जा रहे है DCP City निपनागरवाल ने बताया कि पूरे नेटवर्क को तीन चरणों में चलाया जा रहा था हर स्टेप पर अलग लोग थे उनके बारे में पता किया जा रहा है गेमिंग अप पर बदों के अलावा कुछ अन्य आईडी के बारे में पता चला है दूसरे आप Discord है उसे जुड़े लोग भी हमारी जाँच में शामिल किये गए है ऐसा कहना पुलिस का है दुनों स्टेप के बाद तिस्रे चरण में अब्दुल जैसे लोग थे इनमें से अब्दुल की गिरफतारी हो चुकी है बाके लोगों के जानकाली जुताई जा रही है वहीं धर्मांतन को लेकर एक बड़ा खुलासा भी हुआ है धर्मांतन कराने वाले सर्गरा ने कबूल लिया है कि वो इस काम में काफी आक्टव था गाज़ेबाद धर्मांतन मामले में गिरफतार आरोपी मौलवी अब्दुल रह्मान ने पुलिस पूचताच में बड़ा खुला सकिया मौलवी ने बताया कि उसने दो नाबालिक हिंदू लड़कों का धन परिवर्तन कराया है बता दे कि दो दिन पहले ही धर्मांतन के बड़े राकट का पुलिस ने परदाफ पाश किया था जिसके तार विदेशू से जुड़े हुए हैं लोग ऑनलाइन गीमिंग अप के जरिये हिंदू लड़कों को अपने जाल में फसा कर उनका धन परिवर्तन करा रहे थे पुलिस पूछताच में ग्रफतार मौलवी अब्डुल रह्मान ने कई बड़े खुला से इस केस में किया अब्डुल रह्मान ने कहा कि उसका मुख्य मकसद इसलामिक धर्म का प्रचार प्रसार करना और नाबालिग हिंदू लड़कों को अपने जाल में फसा कर उनका धर्मानतन कराना था इसके लिए वो सबसे पहले हिंदू लड़कों को अपने जान में फसाता था और उन्हें इसलाम के बारे में जानकारी देता था जब वो लड़के उसे प्रभावत हो जाते थे तो उनके धर्मानतन के लिए आगे का प्लान बनाता था अब्दुलरह्मान ने बताया कि करीब एक साल पहले उसकी मुलाकाद दो नाबालिक हिंदू लड़कों से हुई थी दोनों नाबालिक लड़कों को वो अपने जासे में लेने की कोशिश में पूरी तरीके से लगा हुआ था साथ ही उन्हें मुस्न धर्म के बारे में बता रहा था शुरू में तो दोनों लड़के उसकी बातों को अंसुना कर रहे थे लेकिन दीरे दीरे उसके दोनों लड़कों को अपने के लिए आने लगे हाला कि लड़कों की हरकतों पर उनके परिजनों को शक हो गया था एक लड़के की परिजनोंने इसकी शिकायत पुलिस से भी के अबधुल रह्मान ने बताया कि जब मामला पुलिस तब पहुचा दो वो डर गया जब उसे लगा कि वो पकड़ा जाएगा तो उसे अपने मुबायल से सभी हिस्ट्री और चार्ज रिदी कर दी बता दे कि धर्मांतर में आमले में NIA भी जल्द ही जाज शुरू करेगी NIA विदेशी लिंक की जाज कर रहे है सूतर बताते हैं कि NIA इस केस में अलग से F.I.R. भी दर्ज कर सकी है बताया जा रहा है कि तकरीबं धाई साल से फर्जी हिंदू नाम बंदोपी आईडी पना कर धर्मांतर का नेटवर्क चला रहा था पुलिस को शुक है कि शानवास सिंडिकेट चलाने के लिए उसे बड़े लेवल पर फंडिंग हो रही थी पुलिस सूतर के मताबिक खान शानवास धर्मांतर केस खेल में मुख्य करदार है जो नाबाले को बर्गला करता था और जब वो आश्वस्त हो जाते थे तो नाबालिक इसलामधन की तरफ जुक रहे थे तो उसके बाद वो ने उनके घर के आसपास की मजजदों में नमाज पढ़ने के लिए जाने का दबाव डालता था गाजबाद पुलिस ने नाबालिक बच्चों के धर्मान्तूं राकेट के मामले में नाया खुलासर किया है इस मामले में पाकस्तान का भी आंगल सामने आ गया है वेराज और केंद्र सरकार जाची जिंसी उने भी गाजबाद में डेराट डालिया है बता दे कि गाजबाद पुलिस ने खुलासर किया कि किस तरीके से ऑनलाइन गेम खरीदने वाली नाबालिक बच्चों का धर्मान्तूं कराया जा रहा है दरसल गाजबाद के रहने वाले एक नाबालिक बच्ची के पनिवार ने आरोप लगाया था कि उनका बेटा जिम जाने के बहाने पांच बार घर से निकलता है पिता ने जब उसका पीछा किया तो देखा कि वो स्थाने मजद में जाकर पांच बार नमास पड़ता है इसके बाद उन्होंने मामले के शिकायत पुलिस में की इसके बा Pastor पुलिस की जार्च में खुलासा हुआ था कि बच्चे ने मुंबई के एक चخ्स से ऑनलाइन गेंखरीता था वो शक्स इसके बाद से लगातार बच्चे के संपर्क में था और बच्चे का बेनवाश कर रहा था वो बता रहा था कि इसलाम में कितनी अच्छाई है वो इसके मताबिक पाकिस्तान से संचालत यूथ क्लब नाम का यूट्यूब चानल इन बच्चों को दिखाया जाता था राश्ण बाला धिकार सन रक्षन आयोग यानी NCPCR ने के निसरकार के इलेक्ट्रोनिक और सूचना प्रद्योगी मंत्राले MEITY को फोर्टनाइट डिस्कॉर्ड के खिलाब जान शुरू करने के लिए कहा था यानि पहले धर्मांतन का खेल एक्स्पूस हुआ उसके बाद फंडिंग के तार और अब विद्यशू का भी आंगल इसकी समेश साम्या चुका है पर दफाश में आज के लेतना ही देखते रहेगे क्यापिटल टीवी उत्तर प्रदेश नमसकार